अभिशेक लगातार हो रही पोकिंग से तूट चुका है वो इस बात को लेकर परिशान है कि जो भी आए वो उसके रिष्टे के बारे में बहुत कुछ बोल कर चला जाता है और अब हम आपको बता दे कि किस तरीके से चीजे सामने आई है यहाँ पर अब देखने को मिला है कि यहाँ समर्थ और मनारा ने मिलकर बहुत जादा बुली की है अभिशेक कुमार की और अभिशेक इनी सारी बातों को लेकर रोता हुआ नजर आया है तो अब यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि बातों मेरिया के पास जाकर अभिशेक दुखी था वहाँ पर अनुराग ने जाकर उससे बात करने की कोशिश की और उसको साफ साफ कहा कि तुझे कौन सा जाकर बाहर इन लोगों के चेहरे देखने हैं तू क्यों परेशान हो रहा है तू जो है बिलकुल भी परेशान मत हो और तू अपने आप चिल कर तो जितनी बाते सोचे का और वो भी मनारा की कही हुई तो उतना ही परिशान होगा तो एक बात दोता है है कि अब यहां पर मनारा ने अभिशेग को बहुत सारी बाते सुनाई है और वहीं ईशा ने भी अभिशेग को बहुत कुछ ऐसा बोला है जिसकी वज़े से अब अभिशेग तूट चुके हैं आप इस बारे में क्या कह आपको लगता है कि वागई में लगातार, विक्की, नील, समर्थ, ईशा और मनारा की तरफ से जो भी पोकिंग हो रही है अभिशेग की इन सारी चीजों से वो तूट चुका है आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट में अपनी राय लिखकर ज़रूर बताएं झाल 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 झाल